नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे Non Performing Asset, जिसको शॉर्ट में आप npa के नाम से जानते होंगे। तो यूजुअली क्या होता है कि जब भी हम npa की बात करते हैं तो हम उन बैंकों पर फोकस करते हैं जिनका npa काफी खराब है, और स्पेशली आपको पता होगा जो पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं उनका npa बहुत ज्यादा प्रॉब्लमेटिक देखने को मिलता होगा, जिसको हम bad loan कहते हैं, राइट। लेकिन यहां पर आज हम अपने वीडियो में बात करेंगे कि वो कौन से बेटर परफॉर्मिंग बैंक्स हैं जिनका npa सबसे कम है। जी हाँ, 5 Indian Banks की मैं आपसे चर्चा करूंगा अलग-अलग, और यहां पर हम समझने की कोशिश करेंगे कि वो एग्जैक्टली करते क्या हैं जिसकी वजह से npa उनका कम रहता है। लेकिन इसमें एक बात तो तय है कि कोई भी एक भी पीएसयू, जो पीएसयू बैंक जैसे State Bank of India, Punjab National Bank, कोई भी आपको टॉप 5 में नहीं मिलेगा। अब देखिए, जब मैं टॉप 5 कह रहा हूं तो npa सबसे कम किसका है उसकी टॉप 5 की मैं बात कर रहा हूं, हाईएस्ट टॉप 5 की मैं बात नहीं कर रहा हूं। तो यहां पर चलिए इसके बारे में देखते हैं, ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट से जानेंगे और npa इतना प्रॉब्लम क्यों करता है, ये हमारे इकोनॉमी को कैसे इफेक्ट कर सकता है वो भी मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर study I Q dot com पर जा सकते हैं, वहां पर जितने भी कोर्सेज हैं आपको काफी कम दाम पर मिल जाएगा। तो चलिए सबसे पहले देखेंगे एग्जैक्टली हो क्या रहा है। जैसे कि आपको पता है जो Non Performing Asset, जिसको हम bad loan कहते हैं, इसका सरल मैं आपको डेफिनेशन बताऊं जो, जो आरबीआई के द्वारा दिया गया है। आरबीआई का यह कहना है कि अगर कोई भी बैंक, कोई भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, सपोज एसबीआई ने यहां पर एक loan दिया था 1000 करोड़ का, और 1000 करोड़ का ये जो loan है वो, वो एसबीआई को 90 दिन तक उसका कोई पेमेंट नहीं आया है। मतलब कि 1000 करोड़ के ऊपर जो इंटरेस्ट देना है, जो प्रीमियम पे करना है, जो भी कुछ देना है, वो 90 दिन तक नहीं आ रहा है, तो अल्टीमेटली इसको npa के अंदर डाल दिया जाएगा। अब उसमें भी अलग-अलग कैटेगरीज होते हैं, ठीक है, मैं उसमें नहीं जाऊंगा, लेकिन 90 डेज तक कोई पेमेंट नहीं आया मतलब वो ऑटोमेटिकली npa के अंदर चला जाएगा। और स्पेशली पेंडेमिक के दौरान हम बात करें, आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे बिजनेसेस थे जिनके पास पैसा नहीं था, पेमेंट नहीं कर पा रहे थे, तो अल्टीमेटली एक नाइटमेयर जैसा हो गया था इंडियन बैंकिंग सेक्टर के लिए, और बहुत सारे बैंक्स इस समय npa से गुजर सकते हैं ऐसा बताया जा रहा है। तो यहां पर कुछ बैंक ऐसे हैं जिन्होंने बहुत अच्छे से अपने आप को, अ, अ, अपने आप को संभाल कर रखा ताकि उनका जो npa है वो बढ़े ना, लेकिन कुछ ऐसे बैंक्स हैं जो कि पूरा npa के साइकिल में एंटर कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहां पर आपको समझने की आवश्यकता है कि जो, जो बैंक यहां पर npa को संभाल के रखते हैं उनका मेन मकसद क्या होता है। आप खुद सोचिए, अगर आप बैंक चला रहे हो और आप चाहते हो कि आपने जो loan दिया है कस्टमर्स को वो bad loan ना बन जाए, मतलब आप यही चाहोगे ना जो loan दिया है वो वापस आए। ये कैसे आप इंश्योर करोगे? ये तभी तो इंश्योर होगा ना कि आप सही पर्सन को loan दो, आप एक ऐसे पर्सन को loan दो जो कि वो पैसा वापस लौटा सके। तो इसके लिए बैंक को बहुत सारे काम करने पड़ते हैं। ड्यू डिलिजेंस जो होता है कि उसका पास्ट रिकॉर्ड कैसा रहा है, कहीं उसने पहले भी तो इस तरह की चोरी नहीं की है, या फिर एक, देखिए ऐसा नहीं है कि npa नहीं होगा, npa होगा, डेफिनेटली होगा। जैसे कि अगर आप कोई बिजनेस को कर दे रहे हो पैसा और वो बिजनेस अच्छा परफॉर्म कर रहा है, आपको पता है कि आगे चलकर अच्छा परफॉर्म करेगा, लेकिन आगे चलकर you never know, business में तो रिस्क होता है, वो डूब भी सकता है बिजनेस, तो उस केस में npa बढ़ेगा, ऐसा नहीं है कि हो एकदम आप 100% आप इंश्योर कर सकते हो, लेकिन स्टिल यहां पर एक लेवल से ज्यादा npa नहीं बढ़ने देना चाहिए। ऐसा कोई प्रॉपर डेफिनेशन नहीं है कि npa कितना होगा, लेकिन यूजुअली बोला जाता है कि अगर किसी भी बैंक का npa 3% के नीचे है तो वो मैनेजेबल है। देखिए 3% का मतलब क्या हुआ, जैसे कि एक बैंक है उसने 100 रुपए टोटल मिलाकर 100 रुपए यहां पर loan पर दिया है, ठीक है, तो इसका 3 रुपए वापस नहीं आया, ये npa हो गया, ठीक है, तो ये इसको कहेंगे 3%। I hope कि ये समझ रहे हो आगे आप। तो यहां पर 3% एक मैनेजेबल लिमिट बताया जाता है npa का होना चाहिए, लेकिन जैसा मैं आपसे कह रहा था कि कोई भी ऐसा पब्लिक सेक्टर बैंक नहीं है जो टॉप 5 में आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे बेटर परफॉर्मिंग बैंक कौन सा है npa के मामले में, मैं एक एक करके आपको पांचों बैंक के बारे में बताऊंगा। सबसे पहला आता है एचडीएफसी का नंबर। देखिए एचडीएफसी बैंक देश का सबसे बड़ा प्राइवेट बैंक है बाई एसेट के टर्म्स में या फिर मार्केट कैपिटलाइजेशन। मार्केट कैपिटलाइजेशन का मतलब होता है कि उस शेयर का प्राइस कितना, मतलब एचडीएफसी का शेयर का प्राइस मान के चलो 2000 रुपए है, ठीक है, और टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितना है एचडीएफसी का, उससे आप मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये मल्-, ये मार्केट कैपिटलाइजेशन आ जाता है। तो यहां पर मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से और एसेट के हिसाब से एचडीएफसी बैंक देश का लार्जेस्ट प्राइवेट सेक्टर बैंक है। और पूरे बैंकिंग सेक्टर में आप देखिए तो 10% शेयर करीब करीब, मतलब 10% से थोड़ा सा कम है, ये आपको एचडीएफसी बैंक का देखने को मिलेगा। और इसीलिए जो देश का one of the most respected bank आप कह सकते हो एचडीएफसी बैंक को बताया जाता है। इसका जो रिटेल कस्टमर सर्विस है बहुत ज्यादा फैला हुआ है, वाइड फ्रेंचाइज वगैरह है। और ऐसा बताया जाता है कि एचडीएफसी बैंक के पास जो प्राइसिंग पावर है वो काफी अच्छा है, जिसकी वजह से जो उनको मार्जिन है ना वो बेटर मिल जाता है। मतलब मार्जिन कहने का मतलब जो भी मुनाफा वगैरह हुआ वो उनको बेटर मिल जाता है। और इसीलिए आप देखिए पिछले 40 क्वार्टर से, एक साल में 4 क्वार्टर होते हैं, मतलब दस, 10 साल के आसपास अगर आप देखोगे तो 20%, जी हाँ 20% year on year growth, profit growth की मैं बात कर रहा हूं, वो आपको देखने को मिलेगा। बहुत कम ऐसे बैंक्स हैं जो इस तरह का परफॉर्मेंस दे सकें। और npa अगर आप देखो इसका नेट npa, अच्छा एक और चीज याद रखिएगा, एक होता है ग्रॉस npa और एक होता है नेट npa। देखो ग्रॉस npa हमेशा नेट npa से ज्यादा होगा, ध्यान रखिएगा। क्यों? क्योंकि नेट npa ग्रॉस npa में डिफरेंस ये होता है, ग्रॉस npa सपोज मान के चलो मैंने कह दिया 5% है और नेट npa 3% है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर बैंक ने 100 रुपए दिया था तो ग्रॉस npa का मतलब ये होगा कि 5 रुपए वापस नहीं आया है, ठीक है। अब ये 3% अगर मैं कहता हूं नेट npa, तो कई बार आपने देखा होगा कि बैंक क्या करते हैं, प्रोविजनिंग कर देते हैं। मतलब बैंक पहले से ही मान के चल रहा है कि 2 रुपए तो आएंगे ही नहीं आएंगे, तो वो अपने प्रॉफिट में से 2 रुपए साइड में कर देगा उसको, ठीक है, प्रोविजनिंग उसको कहते हैं, राइट। तो 5 में से 2 रुपए हट गया, मतलब ये 3 बचाना, तो नेट npa कितना हो गया, 3% हो गया। इसी को कहते हैं नेट npa। मतलब एक्चुअल लॉस तो 5 रुपए है, लेकिन अगर बैंक ने क्या किया, 2 रुपए पहले ही वो लॉस में मान के चल गया, तो तीन, 5 में से 2 हटा दो, यहां पर 3% बचा, राइट। तो इस तरह से चीजें वर्क करती हैं। तो नेट npa इसका 0.5%, अब कितना कम है, मतलब कि एचडीएफसी बैंक ने जितना भी रुपए दिया हुआ है उसमें से अब उसको लॉस मैक्सिमम सिर्फ उसका 0.5% हो सकता है। ये नेट npa दिखाता है, जो कि पूरे बैंकिंग में आप देखो तो सबसे best है यहाँ पर। और उसका कभी भी नेट npa अगर आप देखोगे ना पिछले 10 साल में, ये 0.5% से ऊपर नहीं गया है। यहां पर आप देख सकते हो 2009 से, अ, 2008-9 में जो ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस आया था उस समय थोड़ा सा बढ़ा था ये, लेकिन उसके बाद से आप देखिए 10-11 साल से कभी भी 0.5 के ऊपर नहीं गया, हमेशा नीचे ही रहा है। यहां पर आप देख सकते हो अभी लेटेस्ट जो आंकड़ा आया उसके हिसाब से 0.48% इसका नेट npa देखने को मिलेगा। दूसरे नंबर पर आता है इंडसइंड बैंक, आपने सुना होगा। इंडसइंड बैंक भी अगर आप इसकी जर्नी देखोगे तो काफी हद तक एचडीएफसी बैंक की तरह देखने को मिलेगी, क्योंकि 1994 में इसको भी स्टैब्लिश किया गया था। एचडीएफसी बैंक में लगभग एक दो साल पहले आपका स्टैब्लिश हुआ था। और इंडसइंड बैंक को बेसिकली बनाया गया था जो हिंदुजा ग्रुप के प्रमोटर हैं श्रीचंद हिंदुजा, वो इसके प्रमोटर थे, उनके द्वारा इसको स्टार्ट किया गया था। तो यहां पर एच डी इंडसइंड बैंक का यह बताया जाता है कि उसका जो एवरेज loan है, जो loan ग्रोथ होता है ना, मतलब बैंक कितना loan दे रही है, उसका ग्रोथ काफी अच्छा हुआ है, लेकिन इन्होंने कभी भी अपने एसेट क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज नहीं किया है। एसेट क्वालिटी का मतलब है कि जैसे कि अगर इंडसइंड बैंक किसी को loan दे रहा है तो वो loan क्या हुआ इंडसइंड के लिए, एसेट हुआ। तो एसेट की क्वालिटी कैसी, मतलब आप किसको loan दे रहे हो ये भी डिपेंड करता है। तो वो loan अगर ऐसे ऐसे बिजनेसेस को दे रहे हो जो आपको लगातार पेमेंट कर रहा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि उसकी एसेट क्वालिटी बेटर है, राइट। इनका npa अगर आप देखोगे तो वो, वो भी, ये भी आपको 0.5% से ही नीचे देखने को मिलेगा पिछले 5 वर्ष से। और ये लीडरशिप पोजीशन बनाया हुआ है बहुत सारे रिटेल एसेट वगैरह के अंदर। तो इनका भी यही होता है कि यहाँ पर जो इंडसइंड बैंक है वो, वो यहाँ पर, अ, ड्यू डिलीजेंस के साथ किसको भी loan देना है वो देता है। तीसरे नंबर पर आता है कोटक बैंक। ये थर्ड लार्जेस्ट बैंक है, प्राइवेट की मैं बात कर रहा हूं, ध्यान रखिएगा, बाय मार्केट कैपिटलाइजेशन। मैंने आपको पहले बता दिया, ये कई सारे प्रोडक्ट्स ऑफर करता है जैसे कॉर्पोरेट, रिटेल, बैंकिंग, कस्टमर्स, बहुत सारी चीजें। और पिछले दो वर्ष में अगर आप देखोगे तो बहुत ही अच्छा इन्होंने परफॉर्मेंस दिखाया है। कोटक बैंक की मैं बात करूं, कोटक महिंद्रा आपने बैंक सुना होगा, राइट। तो इनका नेट npa 1.5% से नीचे है, ठीक है। बाकी अभी हमने बात किया उससे थोड़ा सा ऊपर ही है, लेकिन इनसे नीचे आपको करीब 1.5% से नीचे देखने को मिलेगा। इनफैक्ट एक और इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं, पिछले 25 वर्षों में जो भी कुछ हुआ था यहां पर उसको भी पता है, जो कोटक बैंक है आपका, उसको उस, वो भी बहुत सारे क्राइसिस से गुजर रहा है, एक, एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, तो उससे कहीं ना कहीं उसको सीख मिली और फाइनली जाकर अब यहां पर अगर आप देखिए जो नेट npa है वो आपका 1.5% के नीचे ही है और ग्रॉस npa इसका 3.56% के आसपास है। मैंने आपको पहले ही डिफरेंस बता दिया। चौथे नंबर पर यहां पर बताया जाता है फेडरल बैंक। देखो फेडरल बैंक एक बहुत ही यूनिक अलग किस्म का बैंक है। कैसे? इसका हेडक्वार्टर आपको केरला में मिलेगा। क्यों? क्योंकि फेडरल बैंक का ज्यादातर काम अगर आप देखिए तो जो रेमिटेंसेस होता है ना वो कलेक्ट करता है। रेमिटेंस क्या है, आपने देखा होगा केरला से बहुत से लोग गल्फ कंट्रीज वगैरह में जाते हैं, वहां कमाते हैं, फिर पैसा भारत भेजते हैं। तो देश के अंदर जितना भी रेमिटेंस आता है उसका 15% रेमिटेंस अकेले फेडरल बैंक के द्वारा हैंडल किया जाता है। और इसका कस्टमर बेस करीब 10 मिलियन के आसपास है और एनआरआई कस्टमर करीब 1.5 मिलियन के आसपास देखने को मिलेंगे। तो बहुत सारा रेमिटेंस इसके पास आता है और इसकी एसेट क्वालिटी भी अगेन बहुत ही ज्यादा अच्छी है। मतलब कि ये उन्हीं लोगों को यहां पर loan वगैरह देता है जिससे उनको अच्छे से वापस मिल सके वो पैसा। और रिसेंटली यहाँ पर जो इनका आंकड़ा है उसमें बताया है ग्रॉस npa 3.5% और नेट npa 1.23% के आसपास देखने को मिलेगा। पांचवा है यहाँ पर ICICI bank. I am sure कई लोग सोच रहे होंगे कि आईसीआईसीआई बैंक का क्या सिचुएशन है, तो let me tell you, ICICI bank आपको पता होगा it is one of the three systematically important banks. आपको पता है एसआईबी सिस्टमैटिकली इंपॉर्टेंट बैंक्स, ये आरबीआई के द्वारा दर्जा दिया जाता है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट बैंक है। एक तो एचडीएफसी है आपका, ठीक है, दूसरा है आपका एसबीआई और तीसरा है आपका आईसीआईसीआई बैंक। ये तीन ऐसे बैंक हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ये डूबने नहीं चाहिए, राइट। तो यहाँ पर आईसीआईसीआई बैंक का शेयर आप देखिए तो करीब 7% के आसपास है टोटल बैंकिंग सेक्टर के अंदर, और इनके, इनका भी प्रेजेंस आपको हर जगह देखने को मिलेगा, लाइफ इंश्योरेंस, जनरल इंश्योरेंस, कई सारे सेक्टर्स में आप देख सकते हो। और नेट npa इनका करीब 2% के आसपास है पिछले लास्ट डिकेड से अगर आप देखो। हाँ, 2017-18 को अगर आप छोड़ दो, यहाँ पर, यहाँ पर थोड़ा सा गड़बड़ हो गया था इनके साथ, अ, कई सारे जो एमएसएमई वगैरह को इन्होंने loan दिया था वो वापस नहीं आए थे। तो उसके अलावा तो ये हमेशा नीचे ही रहे, आप देख सकते हो पिछले दस, दस वर्ष में 2% के नीचे ही आपको देखने को मिलेगा नेट npa. तो ये भी अच्छा कर रहे हैं काफी हद तक। और ये 5 बेस्ट बैंक है जिन्होंने काफी अच्छे से ध्यान दिया है कि उनका जो नेट npa है वो नीचे रहे। अब npa नीचे रहेगा तो वो बैंक ज्यादा ब-, बेटर परफॉर्म कर पाएगा। ये क्या दिखाता है, देखो npa कम होने का मतलब सिंपल यही होता है कि जो उन्होंने loan दिया वो कम लॉस में जा रहा है, मतलब ज्यादातर loan वापस कर रहे हैं। अब बैंक को क्या चाहिए कि जो भी उन्होंने loan दिया वो वापस आ जाए, तो बैंक को काफी मेहनत करनी पड़ती है। अब आप इसको कंपेयर करो पब्लिक सेक्टर बैंक के साथ, वहां पर क्या है, फेवरेटिज्म वगैरह जैसी चीजें मिलती हैं कि चा-, चाचा के भाई के ताऊ के भतीजा ने, अब जो भी है, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि किया ही जाता है, अ, काफी ज्यादा ईमानदार लोग होते हैं, सही लोग होते हैं, मैं वो नहीं कह रहा हूं, लेकिन काफी हद तक पीएसयूज वगैरह में आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिलेगी और इसीलिए पीएसयूज में काफी ज्यादा npa की समस्या देखने को मिलती है, पॉलिटिशियंस का इंटरफेरेंस रहता है, ये सारी चीजें की प्रॉब्लम हद तक है और इसीलिए प्राइवेट बैंक्स npa के मामले में काफी हद तक बेहतर परफॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर एक क्वेश्चन आता है कि npa इतना बड़ा इश्यू क्यों है, क्योंकि अगर npa बढ़ता जाएगा बैंकिंग सेक्टर के अंदर, ये हमारे इकोनॉमी को काफी बड़े पैमाने पर इंपैक्ट कर सकता है। एक तो यहाँ पर जो फाइनेंशियल लॉस है, अब जाहिर सी बात है ना, बैंक को क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। अब आप इतना ज्यादा npa बढ़ा दोगे तो बैंक ही डूब जाएगा ना। अब बैंक डूबेगा तो आप सोचो कितने लोगों का पैसा है वहां पर, लोग अपना इधर पैसा जमा कर रहे हैं और बैंक यहां पर पैसा दिए जा रहा है सब लोगों को और वो पैसा वापस नहीं आ रहा है बैंक के पास, तो बैंक कैसे पैसा वापस लौटा पाएगा। तो बैंक के अंदर अगर npa की समस्या होना मतलब ये बहुत बड़ा खतरे का सिंबल होता है, इसको मैनेज करना काफी ज्यादा जरूरी होता है। ये जो इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट है उसके ऊपर काफी बड़ा एडवर्स इंपैक्ट डाल सकता है, इसीलिए npa को सही तरीके से मैनेज करना चाहिए। फिर लास्ट में क्वेश्चन है कि यहाँ पर भारत सरकार क्या कर रही है। रिसेंटली मैंने एक वीडियो भी बनाया था कि फाइनली जो बैड बैंक है वो आपका बन चुका है। अभी जो बैड बैंक बना है, नाम इसका बैड बैंक है, लेकिन बैड बैंक क्या करेगा कि जो npa है अलग-अलग बैंकों से वो अपने पास ट्रांसफर कर लेगा। अब इसके ऊपर एक डिटेल से अलग से वीडियो अवेलेबल है, आप प्लीज सर्च कर लेना, आपको सब कुछ वहां पर मिल जाएगा। तो ये, ये 5 Indian Banks है जिनका लोएस्ट npa था, इसके बारे में आपको बताना चाहता था। जाने से पहले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, देखो npa की समस्या को सुलझाने के लिए सरकार काफी लंबे समय से, करीब 25-30 साल से कुछ ना कुछ कदम आपको इनिशिएटिव्स देखने को मिलेंगे। तो क्या बता सकते हो क्रोनोलॉजी वाइज सबसे पहले कौन सा इनिशिएटिव लिया गया, फिर कौन सा, फिर किस तरह का, ये आपको यहां पर बताना है। ये 5 इनिशिएटिव हैं। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.